हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे AMR vs KHW के बीच जो मैच होने वाला है यहाँ पे Oman D10 का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की team plus weather news plus pitch report plus कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी कौन सी वीक रहेगी और आपको इन्वेस्टमेंट कैसे करनी चाहिए वो सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले। टूर्नामेंट का फर्स्ट मैच है, तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहाँ कमेंट करते हो वहाँ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे तो टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना है, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। और एक चीज़ जरूर ध्यान रखना, जब टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करने लगे तो आप किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही है, आप लिंक का यूज़ करना जो वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। अब आते हैं मेन मुद्दे पे। आ, देखो ये टूर्नामेंट का फर्स्ट मैच है और आप देख पा रहे होंगे बहुत सारे स्टैट्स लिखे हुए। ये स्टैट्स तो कि आपको आपको पता होगा तो जनवरी या दिसंबर के आसपास ओमान का 20-20 ओवर का मैच हुए थे, ये 10 ओवर का मैच है, ध्यान रख के चलना। तो जो 20-20 ओवर के मैच होते हैं टीम बिल्कुल स्क्वाड सेम है, कोई भी ज़्यादा प्लेयर चेंज नहीं है। तो इसलिए उन मैचेस की जो मैंने उस टाइम परफॉर्मेंस लिखी थी हर मैच की, वो मैंने आपके सामने लिखी है, तो उसकी आपको और हेल्प हो सकती है और आपको हर प्लेयर का पर मैच परफॉर्मेंस पता चलता था कि हर मैच में प्लेयर ने क्या परफॉर्मेंस की थी। तो इससे क्या है कि आपको थोड़ा और कॉन्फिडेंस मिल सकता है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, विद बैटिंग ऑर्डर लिखा गया हर चीज़, तो ये आपको बहुत हेल्प कर सकती है। वन बाय वन हर चीज़ को एक्सप्लेन करते हो और बहुत अच्छे से आपको समझ आने वाली ये चीज़ें। देखो वेन्यू रहने वाला है यहाँ पे अल अमीरात Cricket ground, Oman cricket Oman का जो ग्राउंड है उस पर मैच होने वाला है। और जो ये टूर्नामेंट पहले हुआ था ये भी इसी ग्राउंड पे ही हुआ था। और वेदर है क्लियर, रेन का कोई भी चांस नहीं है, तो प्रॉपर आपको टाइम पे मैच स्टार्ट होता नजर आएगा। एक्सपेक्टेड स्कोर 10 ओवर में आप यार 100 के आसपास इस पिच पे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि काफ़ी ठीक ठाक स्कोर इन ग्राउंड में बन चुके हैं। बाकी <clears throat> टी टेन मैच है, फॉर्मेट जो है 10 ओवर का है। टीम कौन सी स्ट्रांग रहेगी वो एनालाइज के बाद ही डिसाइड करेंगे। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे आ, उस टूर्नामेंट में यहाँ पे एएमआर की टीम ने 20-20 ओवर के मैच में क्या परफॉर्मेंस की थी, एक सौ उनतीस रन, एक सौ सत्ताईस रन, एक सौ छिहत्तर, एक सौ छियासठ, अड़सठ और चौवन। तो ये छह मैच की परफॉर्मेंस थी जिसमें टीम तीन मैच जीती थी और तीन मैच हारी थी लास्ट टी ट्वेंटी वाले टूर्नामेंट में। ये विकेट लॉस और विकेट टेकन को छोड़ो, अभी इतनी इंपॉर्टेंस नहीं है इसकी। अभी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में बात की जाए तो possible playing eleven batting order क्या थी वो ये रहने वाली है। करण सोना वाले इनके लिए ओपनिंग करने आया था, जो कि आपको ऑलराउंडर सेक्शन में नजर आ रहा होगा।
एक तो मैंने इसकी छह मैच की परफॉर्मेंस लिखी है और प्लस मैंने लास्ट के पांच मैचेस जो रहे थे ना टूर्नामेंट के खत्म होने से, वो भी मैंने लिखी हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट टूर्नामेंट के पांच मैचेस में अट्ठानवे रन मारे थे करण सोना वाले ने और दो विकेट लेते। और पर मैच परफॉर्मेंस क्या की थी, लास्ट मैच में जीरो रन मारे थे जहाँ एक ओवर बॉलिंग की थी, कोई विकेट नहीं मिला। उससे पहले बाईस रन मारे, तीन ओवर बॉलिंग करी, एक विकेट मिला। उससे पहले उन्नीस रन मारे, एक ओवर बॉलिंग करी, कोई विकेट नहीं मिला। बयालीस रन मारे, एक ओवर डाला, एक विकेट मिला। बाईस रन मारे, चार ओवर बॉलिंग करी, कोई विकेट नहीं मिला। यहाँ जीरो मारे, चार ओवर बॉलिंग करी, एक विकेट मिला। तो कहीं ना कहीं आपके लिए ओपनिंग करने आने वाला है। हर मैच में चार ओवर तो नहीं करे पर दो तीन ओवर डाल रहा था ऑलमोस्ट हर मैच पर। दूसरी बात की जाए तो यहाँ पे दो दो ओवर मिलेंगे दस ओवर के मैच में आज, तो एक आधा ओवर जरूर डालेगा करण सोना वाले और ओपनिंग करेगा। प्लस बैटिंग से कंट्रीब्यूशन ठीक ठाक ही रहा था, बाईस बयालीस उन्नीस बाईस। तो कहीं ना कहीं अपनी टीम में आपको वाइस कैप्टनसी वाला प्ले बन सकता है आपके लिए यहाँ पे करण सोना वाले। बाकी प्रतीक अथावले का विकेट कीपिंग सेक्शन में सिलेक्शन रेट बहुत कम है, बट आपके लिए गेम चेंजर प्लेयर रहेगा, क्योंकि लास्ट के जो पांच मैचेस रहे थे Oman D20 में, उसमें अथवाले ने पांच मैचेस से चौरासी रन बनाए थे, जिसमें एक 91 रन की इनिंग इंक्लूड है, एक सत्तावन रन की इनिंग इंक्लूड है, एक में 25, एक में 26। तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस की, दो हाफ सेंचुरी लगाई थी। तो इसलिए मैं कहीं ना कहीं विकेट कीपिंग सेक्शन में अथवाले के साथ जाने वाला हूँ, भले ही विकेट कीपिंग करे या ना करे। अब विकेट कीपिंग इनके लिए की थी इनके विकेट कीपर ट्विंकल भंडारी जो कैप्टन और विकेट विकेट कीपर था उनका लास्ट टूर्नामेंट में, ठीक है, अच्छा बैट्समैन ये भी है, बट उतना मतलब इसने एक भी हाफ सेंचुरी स्कोर नहीं की थी टूर्नामेंट में, और अथवाले ने देखो तो दो हाफ सेंचुरी मारी थी। तो पर्सनली बोलोगे तो मुझे अथवाले इंपॉर्टेंट लगता है, जिसमें एक नाइन्टी वन रन की इनिंग भी इंक्लूड है। बाकी वी शुक्ला के बारे में अगर बात की जाए तो पंद्रह यहाँ पे भंडारी की हो गए चौंतीस तेईस चार नौ बारह ये परफॉर्मेंस रही थी। बाकी वी शुक्ला ने पंद्रह इक्कीस तीन एक ये लास्ट चार मैच की परफॉर्मेंस रही थी इसकी, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहा। बाकी रफ़ीउल्ला को बहुत लोग इग्नोर कर रहे होंगे, बट आपके लिए गेम चेंजर बनने वाला है, क्योंकि लास्ट के पांच मैच में छियानवे रन मारे थे और छह विकेट लिए थे। हर मैच की परफॉर्मेंस देखोगे तो बहुत अच्छी बॉलिंग करी, हर मैच में तीन से चार ओवर ऑलमोस्ट करे थे। यहाँ आठ रन मारे चार ओवर में दो विकेट, उन्नीस रन मारे तीन ओवर एक विकेट, अट्ठारह मारे चार ओवर एक विकेट, पच्चीस मारे चार ओवर एक विकेट। इवन आपके लिए वाइस कैप्टनसी और कैप्टनसी के लिए भी एक अच्छे पिक बन सकता है यहाँ पे रफीउल्ला। तो इवन मैं टीम में जरूर ट्राई करने वाला, इवन वाइस कैप्टन और कैप्टनसी के लिए आपके लिए बहुत बेटर पिक रहने वाला है यहाँ पे रफीउल्ला। बाकी अगर बात करें तो यहाँ पे इसने विकेट निकाले थे, देखो यहाँ पे छह विकेट लास्ट के पांच मैचेस में छियानवे रन बैटिंग से स्कोर भी किए थे। मेहरान खान को देखो कैप्टनसी करने का सबसे बड़ा रीजन क्या है कि ओमान की इंटरनेशनल टीम का प्लेयर रह चुका है और खेलता था ओमान के लिए इंटरनेशनल लेवल पे। लास्ट पांच मैच से चौंतीस रन बनाए और सात विकेट लिए थे यहाँ पे मेहरान खान ने। बैटिंग से उतना कुछ खास कंट्रीब्यूशन मेहरान खान का रहा नहीं, चौदह सात ग्यारह, बट बॉलिंग से देखोगे तो काफी कंसिस्टेंट रहा है, तीन से चार ओवर हर मैच में डाले और टोटल सात विकेट निकाले यहाँ पे टूर्नामेंट में। तो आपके लिए वाइस कैप्टन कैप्टनसी की इंपॉर्टेंट पिक बन सकता है। हेमल टंडल के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा, क्योंकि एक मैच में चार विकेट निकाल लेते थे, किसी में दो किसी में एक, फिर एक, तो टोटल यहाँ पे देखोगे तो आठ विकेट निकाल चुका था लास्ट के छह मैचेस में, तो इंपॉर्टेंट बनता है आपके लिए हेमल टंडल। बाकी बात क्या है, ए हक ने देखोगे तो यहाँ पे टूर्नामेंट के छह मैचेस में चार विकेट निकाले थे।
बाकी तीन से चार ओवर इसने भी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हर मैच में करे हैं। बाकी यू शाह की परफॉर्मेंस कुछ खास रही नहीं तो इग्नोर करेंगे। डेथ ओवर्स में इनके लिए बॉलिंग की थी बिलाल खान ने, जो बिलाल खान जो इंटरनेशनल टीम में अवेलेबल, तो इसको इग्नोर कर देंगे हम। अभी वो ओमान का जो इंटरनेशनल ट्रायंगुलर सीरीज हो रही है जो आपको पता है, और ट्रायंगुलर तो नहीं बोलेंगे, जो क्वालिफायर्स मैच है वर्ल्ड कप के लिए उसमें खेल रहा है। बाकी रफ़ीउल्ला और एक के साथ में जाने वाला हूँ टीम में, आ, मतलब डेथ ओवर डालेंगे बॉलिंग, जिसमें रफ़ीउल्ला करेगा, बट यहाँ पे ए हक के भी चांस देखते कम रहेंगे थोड़े। बाकी बेंच में जो प्लेयर बैठ सकते हैं वो है वी पटेल, जिसने सोलह, अट्ठारह, नौ और आठ ये परफॉर्मेंस दी थी चार मैच की। संकाता प्रसाद के बारे में बात किया तो बैटिंग सेक्शन में इसको पिक कर सकते हो, क्योंकि चार में से दो मैच में अच्छी इनिंग खेली थी, उनतीस और उन्नीस रन की। बाकी अक्षय पटेल के बारे में अगर बात की जाए तो एक भी मैच में मौका नहीं मिला था, बट उस मैंने स्टैम्बिस की स्टैट्स परफॉर्मेंस निकाल के रखी थी, तो कहीं भी इसने चौबीस मैचेस में चार सौ अठहत्तर रन बनाए थे, पाँच विकेट डोमेस्टिक सर्किट में। बाकी मोहम्मद अली अल अल बलूशी के बारे में अगर बात की जाए तो ये परफॉर्मेंस इसको भी मौका नहीं मिल पाया था लास्ट टूर्नामेंट में, इन दोनों को भी नहीं मिला था। बाकी बिलाल खान तो इंटरनेशनल ड्यूटी में, तो इसलिए वो तो डेफिनेटली खेलेगा नहीं, तो इग्नोर कर देंगे। इंपॉर्टेंट बोलोगे तो मेरे लिए करण सोना वाले, अथवाले, ट्विंकल भंडारी को मैं भी ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो, रफ़ीउल्ला, मेहरान खान, टंडेल, और यहाँ पे मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे इनकी टीम से ये प्लेयर्स। अब KHW के बारे में अगर बात किया तो KHW की टीम ने सोफा टूर्नामेंट में स्टैम खेले थे छः मैचेस, छः सात मैचेस खेले थे इन्होंने भी, और इन्होंने तीन मैच विन किए थे और तीन हारे थे। तो दोनों टीम का जो सिचुएशन रही थी ऑलमोस्ट सेम रही थी, तीन तीन मैच विन करते थे, तीन तीन हारे थे। और पर इनकी टीम ने देखोगे तो अच्छी परफॉर्मेंस थोड़ी की थी, बैटिंग से हाई स्कोर किया था इसमें एक सौ छियासी, इसमें एक सौ चौवन, एक सौ तैंतीस, एक सौ आठ, एक सौ इकसठ और डेढ़ सौ। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो रही थी वो थी यहाँ पे जेट सिद्दीकी, जिसने बहुत अच्छी बैटिंग की थी, सत्तावन, अट्ठाईस, थर्टी नाइन, चालीस, बीस, तो काफ़ी कंसिस्टेंट रहा था बैटिंग के साथ। सिर्फ लास्ट के दो मैच रहे थे जहाँ थोड़ा जल्दी आउट हो गया था, अदरवाइज हर मैच में बीस, चालीस, एक किसी में हाफ सेंचुरी स्कोर कर रहा था और एक मैच में पार्ट टाइम बॉलिंग करी, तीन ओवर जहाँ एक विकेट मिला था। तो रेगुलर बॉलर नहीं, इसलिए बैटिंग की सेक्शन में आप इसको वाइस कैप्टन से ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, और ये ओमान के लिए इंटरनेशनल लेवल पे खेल चुका है। बाकी बिलाल आसिम नौ और पाँच ये दो मैच की परफॉर्मेंस थी, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाला। कुत्ती राजा शन मुर्गाजन के बारे में बात की, मुगराजन के बारे में जो विकेट कीपर है तीस, दो और ग्यारह ये लास्ट की मैच की परफॉर्मेंस रही थी। एस नोवाक जो आपको बॉलिंग सेक्शन में दिखेगा, बट ये एक बैट्समैन है, ध्यान रखना, और उसने बहुत अच्छी बैटिंग की थी, जीरो, चौवालीस, छब्बीस, पाँच, चौवालीस, पैंतीस, तो छः में से चार मैच में बहुत बढ़िया बैटिंग की थी, इसलिए मैं इसको लेने वाला हूँ अपनी टीम में। और बॉलिंग सेक्शन में अवेलेबल है, पर एक बैट्समैन है। दानिश मोहम्मद आपको ऑलराउंडर सेक्शन में मिल जाएगा, ठीक है, इसने अच्छी परफॉर्मेंस की थी, एक मैच में तीन विकेट निकाले, किसी में दो निकाले, किसी में एक निकाला, टोटल छः मैच में छः विकेट निकाले। बट ध्यान देने वाली बात है कि ये दो से ज़्यादा ओवर या तीन से ज़्यादा ओवर किसी और मैच में नहीं करता, किसी मैच में इसने चार ओवर कंप्लीट नहीं किए थे। तो हमारे पास ऑलराउंडर सेक्शन में देखते हैं कोई चांस बनेगा तो ले सकते हैं, अदरवाइज मैं ग्रैंड लीग में रिकमेंड करूंगा।
और थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेते हैं। यहाँ पे चौबीस और उन्नीस रन की दो मैच में बैटिंग भी अच्छी की थी। बाकी आमिर अली के बारे में अगर बात करें, इंटरनेशनल लेवल का प्लेयर रह चुका है ओमान के लिए, इसने सत्रह पच्चीस छत्तीस बैटिंग काफ़ी कंसिस्टेंटली अच्छी की थी और चार ओवर एक विकेट, चार ओवर जीरो विकेट, एक ओवर जीरो विकेट, दो ओवर जीरो विकेट, तो ये परफॉर्मेंस थी। तो कहीं ना कहीं आमिर अली ने एक ऑलराउंडर का ठीक ठाक रोल प्ले किया था, बैटिंग प्लस बॉलिंग से ओके ओके परफॉर्मेंस रही। बॉलिंग से उतना खास रहा नहीं, सिर्फ एक ही विकेट निकाल पाया, बट बैटिंग से छत्तीस पच्चीस सत्रह की तीन अच्छी इनिंग्स खेली। आजम अली तीन और तेरह ये दो परफॉर्मेंस रही। ये अंडर नाइनटीन की परफॉर्मेंस देख सकते हो, चार मैच में अट्ठासी रन चार विकेट लेते अंडर नाइनटीन में, बट लास्ट टूर्नामेंट में इतना मौका नहीं बन पाया। एम रजा के बारे में बात की जाए तो इनकी टीम का सबसे बेस्ट बॉलर रहेगा और जो लास्ट टाइम टूर्नामेंट था स्टार्टिंग के चार मैचेस में ग्यारह विकेट लिए थे, तीन यहाँ तीन यहाँ तीन यहाँ, लगातार तीन तीन मैच में तीन विकेट ले गए थे, फिर दो विकेट, फिर जीरो, फिर जीरो। लास्ट के दो दो तीन मैच गए थे ना एम रजा के, वो इतने अच्छे नहीं गए, बट स्टार्टिंग के मैचेस अच्छे गए थे, इसलिए इनकी टीम का बेस्ट बॉलर है और डेथ ओवर से बॉलिंग करेगा। और सबसे बड़ी बात है आपको विकेट ला के देने के चांस रहेंगे यहाँ पे रजा से, अपनी टीम में मिस मत करना ऑलराउंडर सेक्शन में। बाकी आपको ऑलराउंडर में दिया पर ध्यान रखना बैट्समैन नहीं एक बॉलर है। बाकी एस अहमद के बारे में अगर बात की जाए तो <clears throat> एक ही विकेट सोफा टूर्नामेंट में निकाल पाया था, इसलिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा। और आकिब जावेद इंपॉर्टेंट बनेगा, सिर्फ तीन मैच में ही तीन विकेट निकाल गया था, इसलिए मैं इसको लेने वाला हूँ। बाकी आमिर कलीम भी अवेलेबल नहीं रहेगा क्योंकि ये इंटरनेशनल ड्यूटी में इसका स्क्वाड में नाम है, भले ही खेलना रहो बट ओमान वाले स्क्वाड में नाम है, तो इसलिए मुझे लगता है चांस नहीं बन पाएगा। अफजल की परफॉर्मेंस ये रही जो कि फ्लॉप रहा था। बाकी यहाँ पे अर्जुन धीमन जो आपको ऑलराउंडर में दिख रहा है, इसने बॉलिंग बहुत अच्छी की थी, चार मैच इसमें छः विकेट निकाले थे, तीन विकेट यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, तो इसलिए कहीं ना कहीं धीमन पे आप नज़र बना के रख सकते हो ऑलराउंडर सेक्शन में, बट यहाँ पे ध्यान रखना बैटिंग नहीं करता है अच्छी। सत्तर के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पे चार चार ओवर डाले, यहाँ दो ओवर डाले, बाकी यहाँ पे विकेट एक ही निकाल पाया था। शिरालकर के बारे में दस और जीरो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। महबूब आलम को मौका नहीं मिल पाया, गोयडा को भी मौका नहीं मिल पाया। इंपॉर्टेंट बोलेगा तो यहाँ पे सिद्दीकी बनने वाला है, नोवाक बनने वाला है, मोहम्मद बनेगा, आमिर अली बनेगा और एम रजा बनेगा बॉलिंग में आकिब जावेद। बाकी बेंच में जो प्लेयर बैठे उसमें अर्जुन धीमन इंपॉर्टेंट बन सकता है और यहाँ पे आर सत्तर को ट्राई कर सकते हैं उनकी टीम से। फिलहाल मैं आपको एक स्मॉल लीग की टीम दे रहा हूँ और तीन ग्रैंड लीग की टीम दे रहा हूँ, ये चीज़ जरूर ध्यान रख लेना। आ, जो टीम है आपको दे रहा हूँ मैं, आप किसी ऐप में लगा दे रहा ऐप में लगा रहे हो तो लगा सकते हो, क्योंकि आ, कई ऐप्स को हम वीडियोस में शो नहीं कर सकते, इसलिए जो ऐप सेफ है मैं उसके थ्रू आपको समझा रहा हूँ कि ये टीम बन सकती है और मैं इसी ऐप में इन्वेस्ट करने वाला हूँ, क्योंकि हम डेढ़ साल से ऊपर इस ऐप में खेल रहे हैं और काफ़ी अच्छी हमारी अर्निंग भी रही है। बाकी टेलीग्राम पे आप जुड़ जाओगे, सारी चीज़ आपको पता चल जाएगी। बेमुद्दा यहाँ पे रहने वाला है वो है स्मॉल लीग की टीम क्या रहेगी। सेम टीम को आप लगा सकते हो किसी भी ऐप में, कोई क्रिएट का इशू इस वाले मैच में नहीं आने वाला। देखो मैंने अथवाले को लिया क्योंकि अथवाले ने बैटिंग की थी अच्छी, पाँच मैच एक सौ चौरासी रन मारे जिसमें नाइन्टी वन रन की इनिंग इंक्लूड है। भंडारी ने ठीक ठाक के लिए बीस पच्चीस के आसपास स्कोर किया था। आ, तो आप ग्रैंड लीग में मैं भंडारी को रिकमेंड करूंगा और यहाँ पे स्मॉल लीग में अठवाले को, बट विकेट कीपिंग जो है इनके लिए भंडारी कर रहा था। बाकी विकेट कीपिंग में शनमुगा राजन ने कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं करी, यहाँ पे शिरकार ने भी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दी, तो अथवाले इंपॉर्टेंट बनेगा। सिद्दीकी के साथ जा रहा हूँ, बहुत अच्छी बैटिंग अच्छी की थी, एक हाफ सेंचुरी लगाई थी कंसिस्टेंटली, तीस चालीस तीस चार मारी तो चालीस मारे। अक्षय पटेल को मौका नहीं मिल पाया था, साहू ने बॉलिंग की थी बट कुछ खास कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं रहा था।
आजम अली के साथ मैं जाने वाला हूँ और एस प्रसाद को एज अ बैट्समैन लूँगा क्योंकि इनके अलावा मुझे और कोई खास बैट्समैन नजर नहीं आ रहा। शुक्ला को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बाकी मैंने लिया के सोना वाले, ओपनिंग प्लस बॉलिंग करेगा, एम रजा रहेगा, एम खान रहेगा और यहाँ पे रफ़ीउल्लाह रहने वाला है। रफ़ीउल्लाह ने कितनी अच्छी परफॉर्मेंस करी लास्ट के छः मैच में, पाँच मैच में छियानवे रन मारे और छः विकेट निकाले, इसलिए कहीं ना कहीं इसको मैं मिस नहीं कर सकता। और आपको ट्राई करना है तो यहाँ पे आप धीमन को ट्राई कर सकते हो जो कि आपको ऊपर दिया हुआ है। यहाँ पे बॉलिंग अच्छी की थी, चार मैच में छः विकेट और बैटिंग नहीं करता अच्छी। और डी मोहम्मद की बैटिंग अच्छी, बॉलिंग ओके ओके है, बॉलिंग से भी इसने विकेट भले ही लिया हो, बट ध्यान रखना मेहरान खान और आर एक्स और मैं और यहाँ पे मिस नहीं कर सकता। और रज़ा की जगह चाहो तो आप इन दोनों में से किसी एक के साथ जा सकते हो, बट रज़ा ने भी अच्छी बॉलिंग की थी इसलिए मैं ये मेरे चार रहेंगे ऑप्शन, और इन दो को आप जीएल में ट्राई कर सकते हो। बाकी टंडेल को लिया यहाँ पे मैंने, यहाँ मैंने लिया जावेद को, यहाँ पे नोवाक जो एक बैट्समैन है। बाकी इसके अलावा देखोगे तो सत्तर को ट्राई कर सकते हो, मैं थोड़ा ग्रैंड लीग के लिए ही रिकमेंड करूँगा। बाकी वी पटेल एक बैट्समैन के पॉइंट ऑफ व्यू से देख सकते हो, और बिलाल खान तो अवेलेबल नहीं रहेगा, ना कलीम अवेलेबल रहेगा। तो फिलहाल मेरी टीम ये रहेगी। कैप्टनसी में देखे जाने वाले हूँ यहाँ पे आ, मैं सोच रहा हूँ वाइस कैप्टनसी में यार रफ़ीउल्लाह को करूँ, क्योंकि रफ़ीउल्लाह ने कंसिस्टेंटली बॉलिंग अच्छी की थी, रन भी मारे थे, सोना वाले ने भी रन मारे थे, पर बॉलिंग से उतना कंसिस्टेंट नहीं रहता। तो कैप्टनसी में यहाँ पे देखने वाला हूँ यहाँ पे मेहरान खान वाइस कैप्टनसी रफ़ीउल्लाह। आप चाहो तो सेफ वाइस कैप्टनसी कैप्टनसी के ऑप्शन जो है वहाँ पे सोना वाला बन सकता है आपके लिए। तो ये मेरी स्मॉल लीग की टेम्परेरी टीम बन सकती है आपके लिए। अब ग्रैंड लीग की टीम के बारे में बात किया तो ग्रैंड लीग की टीम जो मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए रहने वाली है उसमें वाइस कैप्टनसी सोने वाले को कर, सोने वाले को कैप्टनसी कर लो, वाइस कैप्टनसी मेहरान खान को कर सकते हो। तो ये ग्रैंड लीग की टीम वन हो जाएगी और ये ग्रैंड लीग की टीम हो जाएगी टू, ध्यान रख के चलना। यहाँ मैंने टू वाले में यहाँ पे मैंने भंडारी को लिया था, ध्यान रख के चलना। और ये ग्रैंड लीग की टीम थ्री हो जाएगी। तो बाकी फाइनल जो टीम होगी small league plus grand league की आफ्टर टॉस अपडेटेड टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको ज्वाइन कर लेना। तो मिलता है फाइनली का टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नीचे रेड कलर का रेड कलर का बटन दिखाई दे रहा होगा, उसको दबा देना और घंटी दबाना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले जब भी वीडियो अपलोड करूँ। तो मिलता है टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों।